हाय फ्रेंड्स, best business NB channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों कि मुर्गियों को होने वाले जख्म यानी मुर्गियों को लगने वाले घाव को पूरी तरह से कैसे ठीक करना है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी देसी मुर्गियों को, जी हाँ ज़्यादातर यह प्रॉब्लम देसी मुर्गियों में आती है और जो लोग देसी मुर्गियाँ पालते हैं और उनसे बाहर छोड़ते हैं तो ऐसे यहाँ पे अक्सर देखा गया है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो घाव यानी जख्म मुर्गियों को होते हैं वो होते हैं दोस्तों लड़ाई के दौरान। जी हाँ दोस्तों, देसी मुर्गी लड़ाकू प्रवृत्ति की होती है, इस कारण वो आपस में लड़ाई करती है और लड़ाई के दौरान ज़्यादातर जख्म देसी मुर्गियों में पाए जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि जख्म फिर लड़ाई के दौरान ही होते हैं दोस्तों। ज़्यादातर ओपन स्पेस में घूमने वाली देसी मुर्गियों पे कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गई, यानी जो बाहरी प्राणी है वो भी हमला करते हैं, उस कारण भी मुर्गियों को जख्म होते हैं। या फिर मान लो घर में कोई नोकीली चीज़ रखी हुई है या फिर बाहर कोई नोकीली चीज़ रखी हुई है और गलती से मुर्गी उसके संपर्क में आ गई तो भी मुर्गियों को जख्म हो जाता है। या फिर किसी गंदे बैक्टीरिया या फिर कीड़े के कारण भी किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो गया तो मुर्गियों के शरीर पर जख्म हो जाते हैं दोस्तों। जख्म नया हो, जी हाँ दोस्तों, जख्म जो हुआ है वो ताज़ा ताज़ा नया हो या फिर बहुत दिन पुराना जख्म हो, दोनों को हम पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। ठीक करने के लिए मैं आपको चार तरह के देसी इलाज बताऊंगा जो आप इजीली कर कर अपने मुर्गियों को पूरी तरह से घाव को ठीक कर सकते हो, जख्म को ठीक कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों जख्म को ठीक करने की। तो ठीक करने के लिए सबसे पहले दोस्तों अगर पुरानी जख्म है तो सबसे पहले पुराने घाव में कीड़े बन जाते हैं मुर्गी के शरीर में। तो सबसे पहले तो उस जख्म को यानी घाव को हमें साफ करना है। तो साफ करना हम दो तरीके से साफ कर सकते हैं दोस्तों। एक तो बरगद का जो पेड़ है, जी हाँ दोस्तों, बरगद के पेड़ से दूधिया रस निकलता है। उस रस को अगर हम किसी भी मुर्गी के घाव या जख्म पर लगाते हैं तो उसके अंदर जो कीड़े हैं वो कीड़े बाहर आ जाते हैं या फिर अंदर ही मर जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस तरह से हम उस जख्म को पूरी तरह से साफ कर सकते हैं। अगर बरगद के पेड़ का रस नहीं लगा सकते तो दोस्तों जो सीताफल होता है, जी हाँ दोस्तों, तो सीताफल के एक तो आप कच्चे सीताफल का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर सीताफल की पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हो। उसको आप अच्छी तरह से कूट के रस बना लीजिए। वो रस भी मुर्गियों के घाव पर लगाने से मुर्गी के घाव के अंदर जो कीड़े वो पूरी तरह से बाहर आ जाते हैं या फिर वही पूरी तरह से मर जाते हैं। ये दोनों चीज़ें हो गई दोस्तों मुर्गियों के घाव को साफ करने की। अगर पुराना जख्म है तो आपको उसे साफ करना ही पड़ेगा, अगर नया जख्म है तो आप उसे डायरेक्ट ही ट्रीटमेंट कर सकते हो। तो घाव को साफ करने के बाद में उसका इलाज मैं आपको बता दूं दोस्तों, चार इलाज होते हैं, चारों आप इजीली कर सकते हो।
लहसुन जो अपन खाते हैं दोस्तों, उसकी जो पत्तियाँ आती है हरी हरी, जी हाँ दोस्तों, लहसुन की पत्तियाँ और हल्दी का कन, जी हाँ दोस्तों, गीली हल्दी का कन, इसको आप बराबर मात्रा में ले लीजिए, उनको अच्छी तरह से कूट लीजिए। कूटने के बाद में उसमें थोड़ा नारियल का तेल मिलाकर अच्छी तरह से पेस्ट बना लीजिए, यानी मलहम बना लीजिए। उस मलहम को, उस पेस्ट को आप मुर्गियों के ज़ख्म पर लगाकर अपने मुर्गियों के पूरे ज़ख्म को मात्र तीन दिन में ठीक कर सकते हो। दूसरा इलाज दोस्तों, हल्दी के कन को अच्छी तरह से पीसकर आप उसका रस निकालें। उस रस में आप लकड़ी जो होती है अपनी, उसका बुरादा मिला दीजिए। जी हाँ दोस्तों, उस रस में लकड़ी के बुरादे को मिलाकर भी आप पेस्ट बना सकते हो, वो भी आप मुर्गियों के ज़ख्म पर लगा सकते हो। तीसरा इलाज दोस्तों, नीम की जो पत्ती आती है, जी हाँ दोस्तों, जो नीम आता है अपना, अभी आप पिक्चर में भी देख रहे हो, ये नीम की पत्तियों को अच्छी तरह से पीस कर इसका जो पेस्ट बनता है दोस्तों, इसे भी आप मुर्गियों के ज़ख्म पर लगाकर मुर्गियों की ज़ख्म पूरी तरह से ठीक कर सकते हो। यह हो गए दोस्तों तीनों भी देसी इलाज, लेकिन इसमें थोड़ी मेहनत होती है कि आपको पत्तियां वगैरह, लहसुन कंद वगैरह अरेंज करना होगा। अगर आप इजी तरीका जानना चाहते हो तो सीधा सीधा दोस्तों ये दोनों भी चीज़ें आपके घर में ही मिलती है। एक तो दोस्तों हल्दी और दूसरा दोस्तों डेटॉल। जी हाँ, एंटीसेप्टिक डेटॉल की मैं बात कर रहा हूँ। मुर्गी के ज़ख्म को साफ़ करने के लिए आप डेटॉल के पानी से उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए, मुर्गी का ज़ख्म पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों जो देसी घी आता है, जी हाँ, घर में का देसी घी, उसको थोड़ा सा ले लीजिए, उसको हल्का सा गर्म कर लीजिए। जी हाँ, हल्का सा देसी घी गर्म करने के बाद आप उसमें हल्दी का पाउडर उसमें थोड़ा सा डाल के अच्छी तरह से पेस्ट बना लीजिए। ये भी मुर्गियों के घाव पे आप कंटिन्यू चार दिन लगा सकते हो। इससे भी मुर्गी का जो ज़ख्म है वह पूरी तरह से ठीक हो जाता है। जो भी इलाज करोगे उसे आपको तीन से चार दिन करना ही है। अगर ज़ख्म ज़्यादा गहरा है तो उसे आप छः दिन सात दिन तक ज़ख्म पूरी तरह से भरने तक आप इस ट्रीटमेंट को चालू रख सकते हो। और आपका बर्ड्स यानी मुर्गा मुर्गी छोटा हो या बड़ा हो, जी हाँ दोस्तों, एकदम छोटे चूजे छोड़ के आप सभी साइज़ के सभी उम्र के चूज़ों पे, बर्ड्स पे इसका इस्तेमाल कर सकते हो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी मित्रों का धन्यवाद।